हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल सक्सेस KEY98 में। और आज आपका क्लास नंबर कितना है? क्लास नंबर 8 है, ठीक है, क्लास 8। अभी तक टोटल कितना सेट हो चुका है आपका? टोटल 7 सेट हो चुका है, 7 सेट तक कंप्लीट हो चुका है। 280 नंबर क्वेश्चन, हर सेट में आपको 40 क्वेश्चन, जितना भी 40 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारा क्वेश्चन आपको यहाँ पे करा दिया जा रहा है, ठीक है। और क्लास का टाइमिंग आप लोग नोट कर लीजिए, दोपहर 2 बजे, सोमवार से लेकर शनिवार तक, सोमवार से लेकर शनिवार तक आपका क्लास कब आएगा? दोपहर 2 बजे, ठीक है। और इसका pdf आपको टेलीग्राम में भी प्रोवाइड करा दिया जाएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में भी आपको मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। पहला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आज की क्लास का? प्लास्टर ऑफ पेरिस की स्थापना के दौरान इनमें से क्या होता है? मात्रा, मात्रा का विस्तार होता है यानी द्रव्यमान, और क्या दिया है? दोनों द्रव्यमान और हीट का विस्तार होता है, कंबसन होता है, और या क्या होता है लास्ट में क्या दिया है? हीटिंग, हीट आपका लिबरेट होता है यानी हीट निकलता है। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? पहले से यह समझना है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस आपका होता क्या है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र क्या होता है? C S O four into half H two O, ठीक है। आपको एक क्लास दिया गया था कि सभी पदार्थों के रासायनिक नाम एंड सूत्र, ठीक है, chemical formula and chemical name, ये क्लास आपको बहुत पहले करा दिया गया है, ठीक है। वहां पे जाके आप जीएस के प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं ये वाला क्लास, उसमें ये चीज आपको करा दिया गया है, पहले कवर करा दिया गया है। तो ये आपका क्या होता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र होता है। किसका होता है? Plaster of Paris. तो इसके दौरान क्या होता है आपका? मात्रा और हीट दोनों लिबरेट होता है, ठीक है, दोनों निकलता है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। Both mass is expanded and heat is liberated, ठीक है, बोथ मास एंड हीट आपका क्या होता है? एक्सपेंड होता है और लिबरेट होता है, यानी आम भाषा में कह सकते हैं क्या? मुक्त होता है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा, इसको नोट कर लीजिए। विद्युत धारा की एसआई इकाई क्या है? The SI unit of current क्या होगा इसका correct answer? Joule, ampere, volt या कूलम्ब। तो करंट का एसआई इकाई क्या होता है आपका? एम्पियर। ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। और वोल्ट का, वोल्ट किसका इकाई होता है? वोल्ट किसका इकाई होता है? पोटेंशियल डिफरेंस का, ठीक है। यहां पे आप लोग नोट कर लीजिए, पोटेंशियल डिफरेंस का। रेजिस्टेंस का इकाई क्या होता है? ओम।
ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर आपका बी होगा। और जूल किसका होता है? एनर्जी का, और वर्क हम लोग बोल सकते हैं। ईसीजी द्वारा उत्पादित बिजली बलों को क्या किया जाता है, किसका उपयोग किया जाता है? ECG is senses the electrical force produced by stomach, kidney, brain या हार्ट, किसके द्वारा? तो आपको बताया था ईसीजी, ईसीजी का फुल फॉर्म क्या होता है आपका? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ठीक है। इसका फुल फॉर्म होता है, एग्जाम में आपका ये आता है, ये आप लोग एग्जाम के लिए नोट कर सकते हैं, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। और ईसीजी का उपयोग किया जाता है हार्ट के लिए, ठीक है, हृदय। ऑप्शन नंबर कितना होगा? डी। हार्ट का इंपल्स को मापने के लिए ईसीजी का उपयोग किया जाता है। जिम्नास्ट अपने हाथों पर कुछ मोटे पदार्थ को लगाते हैं, तो आप लोगों ने देखा होगा कि जिम्नास्ट अपने हाथों में कुछ मोटे पदार्थों को लगाते हैं, पाउडर की तरह ऐसा रहता है। वो क्यों लगाया जाता है? क्योंकि पकड़ बना रहे, मतलब अगर वो किसी चीज को अपने तरफ उठाता है तो क्या होगा, वो पकड़ बना रहे, मतलब फ्रिक्शन रहे ताकि वो स्लिप ना करे, तो पकड़ बनाने के लिए ये किया जाता है, पकड़ बनाने के लिए, ठीक है। आपका क्या होगा, स्लिप ना हो, ये स्लिप नहीं होना चाहिए, वरना ये क्या होगा, गिर जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका क्या होगा, C, to increase friction for better grip. Option number क्या होगा, C, to increase friction for better grip. आप लोग हिंदी में समझ सकते हैं, ठीक है, बेटर ग्रिप, बेहतर पकड़ बनाने के लिए घर इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या होगा, सी। ब्लास्ट फर्नेस में आयरन ऑक्साइड द्वारा कम किया जाता है, कार्बन मोनोऑक्साइड, सिलिका, कार्बन या लाइमस्टोन। और बहुत लोग का ऐसा कमेंट आया था आप लोगों का कि मैं बहुत स्पीड पढ़ाता हूं, तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं कि आज का क्लास कैसा है, ठीक है, कितना स्पीड है या कितना स्लो है, उसके हिसाब से मैं आपको पढ़ाऊंगा। तो ब्लास्ट फर्नेस में आयरन ऑक्साइड द्वारा कम किया जाता है, कौन सा कम किया जाता है? Carbon monoxide, option number A, carbon monoxide. और कार्बन मोनोऑक्साइड का सूत्र क्या होता है? CO, कार्बन मोनोऑक्साइड। इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। CO2 का मतलब क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड, और इसको कार्बन मोनोऑक्साइड पढ़ा जाता है। मोनो का मतलब क्या होता है? एक, इसीलिए एक ऑक्सीजन है। इसका करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? Option A.
नायासिन एक रूप है, किसका रूप है? Vitamin B three, vitamin B four, vitamin B one और क्या दिया है? विटामिन बी टू। तो किसका होगा आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। Option number A, vitamin B three, vitamin B three, ठीक है, नियासिन या नयासिन पढ़ सकते हैं। कोवैलेंट कंपाउंड आपका क्या है? कोवैलेंट कंपाउंड संयोजक यौगिक आपका क्या होता है? ऑप्शन क्या दिया गया है? संबंध परमाणुओं में इलेक्ट्रॉनों के बंटवारे से बनने वाला कंपाउंड, ये आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। कोवैलेंट कंपाउंड कैसे बनता है? इलेक्ट्रॉन का साझेदारी होता है आपस में। कम पिघलने और क्वथनांक, लो मेल्टिंग पॉइंट और लो बॉइलिंग पॉइंट होता है, ये भी आपका बिल्कुल करेक्ट है। बिजली का पुअर कंडक्टर, ये भी बहुत हद तक करेक्ट है, ठीक है, मतलब बैड कंडक्टर ये होता है। तो कोवैलेंट कंपाउंड जो होता है, कोवैलेंट कंपाउंड ये आपका क्या होता है? जैसे हम लोग एक एग्जांपल लेते हैं, हाइड्रोजन हाइड्रोजन, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन, इसको कितना चाहिए? दो चाहिए अपना कक्ष को पूरा करने के लिए। इसको भी कितना चाहिए? दो चाहिए। तो ये क्या करेगा? इसको ले लेगा और ये इस इलेक्ट्रॉन को ले लेगा अपनी तरफ, मतलब क्या हो गया? साझेदारी हो गया, ठीक है, पार्टनरशिप हो गया। तो ये क्या है आपका? H2 बन गया। अब ये एक तरह का क्या होता है आपका? कोवैलेंट कंपाउंड है, एक एग्जाम्पल के तौर पर लिया गया है, ठीक है। और ये क्या होता है? लो मेल्टिंग पॉइंट और लो बॉइलिंग पॉइंट, और क्या होता है? बैड कंडक्टर ऑफ करंट, मतलब ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा, all of this, all of this. ये जस्ट आपका एग्जाम्पल के तौर पर लिया गया है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि केवल यही होगा, बहुत सारा होगा जितना भी कोवैलेंट कंपाउंड होता है। MgO प्लस CO से क्या बना है? Mg प्लस CO2, ये रिएक्शन हुआ है। तो इसमें बोला गया है कि कौन सा पदार्थ ऑक्सीकरण होता है, मतलब ऑक्सीडाइज हो जाता है। तो इस चीज को समझना बहुत जरूरी है कि ऑक्सीडाइज और रिड्यूस्ड क्या होता है। तो सबसे पहले पढ़ेंगे ऑक्सीडेशन, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है, ऑक्सीडेशन। और क्या होता है? रिडक्शन, मतलब ऑक्सीकरण और अवकरण। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है, इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक होता है ऑक्सीकरण, एक होता है अवकरण। अब ऑक्सीकरण यानी ऑक्सीडेशन में जो पदार्थ, ऑक्सीकरण हम किसे कहते हैं? जैसा मान लिया जाए कोई एक एटम है, ये क्या करता है? Loss of electron, loss of electron, ये इलेक्ट्रॉन को क्या करता है? त्यागता है। और ये gain of electron, gain of electron, यहां तक आपको समझ में आया होगा बिल्कुल। अब उसके बाद क्या करेंगे, ऑक्सीकारक और अवकारक क्या होता है, मतलब ऑक्सीडाइज एंड रिड्यूस ये क्या होता है, तो वो जस्ट इसका उल्टा होता है। जो पदार्थ या जो एटम इलेक्ट्रॉन को लॉस करता है मतलब त्यागता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वो क्या होता है, रिड्यूस्ड हो जाता है, मतलब अकारक हो जाता है, अकारक। और ये क्या होगा, ऑक्सीकारक, ऑक्सीकारक। तो यहां पे रिएक्शन में क्या हो गया है, MgCO, MgO और प्लस क्या दिया, CO, कार्बन मोनोऑक्साइड से क्या बना है, Mg प्लस CO2 बनता है। तो यहाँ पे बोला गया है कि कौन सा ऑक्सीकरण होता है, मतलब कौन ऑक्सीडाइज होता है। तो ऑक्सीडाइज का मतलब क्या होता है, यहाँ पे ये ये ऑक्सीडाइज है, ठीक है, ये ऑक्सीडाइज्ड है और ये रिड्यूस्ड है। तो ऑक्सीडाइज्ड पूछा गया है, मतलब कौन सा प्रतिक्रिया हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। रिडक्शन हो रहा है उसका मतलब क्या हो रहा है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पे कौन गेन कर रहा है, या ऑक्सीडेशन नंबर भी बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, gain of oxidation number, oxidation number, ठीक है, ऑक्सीडेशन नंबर, दोनों सेम चीज हम लोग समझ सकते हैं, इलेक्ट्रॉन या ऑक्सीडेशन नंबर। और यहाँ पे लॉस ऑफ ऑक्सीडेशन नंबर, जब हम लोग इलेक्ट्रॉन के टर्म में लेंगे तो क्या होगा, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, और ऑक्सीडेशन नंबर के टर्म में लेंगे तो क्या होगा, गेन ऑफ ऑक्सीडेशन नंबर। तो यहाँ पे क्या दिया गया है, CO आपका करेक्ट आंसर होगा, कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड में आपका क्या है, लेफ्ट हैंड साइड में प्लस क्या होगा, प्लस टू होगा यहाँ पे ऑक्सीडेशन नंबर, और जब रिएक्शन हो जाएगा तो क्या होगा, CO2 बना रहा है, इसका मतलब प्लस फोर हो गया। अब प्लस फोर प्लस टू कैसे आया, इसका माइनस टू होता है तो माइनस टू, इसका प्लस टू, इसका माइनस टू होता है तो माइनस टू में दो से गुना करेंगे तो कितना होगा, माइनस फोर, तो माइनस फोर उस साइड जाएगा, जीरो के बराबर करेंगे तो क्या होगा, प्लस फोर हो जाएगा। ये ऑक्सीडेशन नंबर निकालने का तरीका होता है, ठीक है, आपको बता दिया जाएगा जब ऑक्सीडेशन नंबर का क्लास दिया जाएगा। तो इसका मतलब क्या हो गया, ये इलेक्ट्रॉन को क्या किया है, गेन किया है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, CO, carbon monoxide, option number B, CO। Next question, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकतम वैलेंस इलेक्ट्रॉन को प्रदर्शित करता है? इस चीज को नोट कर ले आप लोग। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकतम वैलेंस इलेक्ट्रॉन को प्रदर्शित करता है? एल्युमिनियम, फास्फोरस, सोडियम या सिलिकॉन। तो एल्युमिनियम का इलेक्ट्रॉनिक नंबर कितना होता है, एटॉमिक नंबर बोल सकते हैं, फास्फोरस, सोडियम और सिलिकॉन, तो कितना होगा, एल्युमिनियम का तेरह होता है, ठीक है, फास्फोरस का कितना होता है, पंद्रह होता है, सोडियम का ग्यारह, और क्या दिया है, सिलिकॉन का कितना होता है, फोर्टीन, मतलब चौदह। तो सबसे बैलेंस इलेक्ट्रॉन किसमें होगा आपका, फास्फोरस में होगा। कैसे, पहला कक्ष में दो, उसके बाद आठ, उसके बाद क्या, पांच। तो सबसे ज्यादा किसका है, फास्फोरस का है। आप लोग को इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करके देखना होगा। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी।
पी। और पी से किसको डिनोट किया जाता है? फास्फोरस। एग्जाम में आपको नाम नहीं दिया गया रहेगा, ठीक है, ये सिंबल दिया रहेगा। रासायनिक प्रतीक पी का अर्थ क्या है? तो अभी तो आपको बताया गया पी का अर्थ क्या है, फास्फोरस। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? फास्फोरस। यह बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है, फास्फोरस। ऑप्शन नंबर क्या होगा? ए, फास्फोरस। पी से क्या होगा? फास्फोरस। रदरफोर्ड के अल्फा कणों की बिखरने के प्रयोग की खोज किसके परिणाम स्वरूप हुई? तो आपको उस दिन क्लास में बताया गया था कि रदरफोर्ड मॉडल क्या है। तो आपको सबसे पहले क्या बताया गया था? न्यूक्लियस के बारे में बताया गया था, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी न्यूक्लियस यानी केंद्रक, परमाणु में नाभिक, न्यूक्लियस के बारे में आपको बताया गया था रदरफोर्ड मॉडल। इसमें क्या होता है आपका, एक अल्फा किरणों का बीम आपका पास किया कराया जाता है न्यूक्लियस से। ये क्या होता है, कुछ पार्ट आपका पास हो जाता है, कुछ पार्ट मतलब बीस हजार में से दो से तीन पार्ट पास हो जाएगा, और क्या होगा, दस से पंद्रह पार्टिकल्स क्या होगा रे, ये डिफ्लेक्ट हो जाएगा, मैक्सिमम क्या होगा, रिटर्न हो जाएगा। इसका मतलब क्या होता है कि ये आपका क्या है, रिजिड पार्ट है, मतलब न्यूक्लियस है, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या होगा, सी। मानव शरीर में सबसे प्रचुर तत्व क्या है? कार्बन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन या कैल्शियम। तो मानव शरीर में सबसे प्रचुर तत्व क्या है? Oxygen, option number B. और ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, कौन से पीरियड और कौन से ग्रुप में पाया जाता है, आप लोग कमेंट करके बताएं। निम्नलिखित में से कौन एल्काइन सजातीय श्रृंखला का पहला सदस्य है? प्रोपाइन, मीथेन, इथाइन या इथीन। तो एक कौन सा ब्रांच होता है आपका, एक होता है अल्केन, एक होता है अल्कीन, एक होता है अल्काइन, ठीक है। और ये तीनों का आपका फॉर्मूला बताया गया था C N H two N plus two, note कर लीजिएगा इसको। इसका क्या होगा, C N H two N, और इसका क्या होगा, C N H two N minus two, ये होता है। तो बोला है कि एल्काइन, अल्काइन सीरीज का फर्स्ट मेंबर, मतलब इसका फर्स्ट मेंबर कौन सा होगा, तो इसका फर्स्ट मेंबर कहां से स्टार्ट होता है, इथिन से स्टार्ट होता है, ठीक है, मतलब इथाइन हो जाएगा, इथाइन, इथ से स्टार्ट होता है, मतलब कार्बन नंबर दो, ठीक है, मिथ से स्टार्ट नहीं होता है। ऑप्शन नंबर क्या होगा, सी, इथाइन।
इसको नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। रेत और चीनी का मिश्रण इनमें से किसका उदाहरण है? Heterogeneous mixture, colloidal solution, homogeneous mixture या सस्पेंशन। तो सस्पेंशन क्या होता है आपको पिछला क्लास में बताया गया। होमोजीनियस आप सभी को मालूम है क्या होता है, यदि मिश्रण हो जाए यानी सोलुबल हो जाए। हेट्रोजीनियस क्या होता है, अलग अलग। तो रेत और चीनी, रेत और चीनी, सैंड एंड शुगर, ठीक है, ये क्या होगा, कभी आपस में नहीं मिलेगा, ठीक है, ये मिक्स नहीं होगा, डू नॉट मिक्स, मतलब ये क्या है, हेट्रोजीनस है, ठीक है, अलग अलग तरह का है हेट्रोजीनस, इसको बोलते हैं विषम, बोलते हैं विषम, हेट्रोजीनस सॉल्यूशन यानी विषम मिक्सचर बोल सकते हैं। निम्न में से कौन सा रोग मानव शरीर में रक्त कोशिकाओं को प्रभावित करता, कौन सा रोग? ल्यूकेमिया, मेनिनजाइटिस और क्या दिया, पोलियो, और लास्ट क्या दिया है, स्मॉल पॉक्स यानी चेचक। तो क्या होगा, ऑप्शन बी में क्या दिया था, मेनी मेनिनजाइटिस। तो ल्यूकेमिया आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा ल्यूकेमिया, ऑप्शन नंबर ए। तापीय ऊर्जा संयंत्रों में जीवाश्म ईंधन की किस ऊर्जा में विद्युत ऊर्जा से परिवर्तन हो जाता है? Which energy of fossil fuel is transformed into electrical energy at thermal power plants? क्या होगा, सोलर एनर्जी बदल जाता है या chemical energy, hydro electric energy या टाइडल एनर्जी। तो यहाँ पे बोला गया है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदल जाना, ठीक है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदल जाना। तो कौन बदलता है, फॉसिल फ्यूल बोला है। तो फॉसिल फ्यूल का मतलब क्या होता है, उसमें कौन सा एनर्जी होगा, केमिकल एनर्जी होगा। तो केमिकल एनर्जी क्या होता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदल जाता है, केमिकल एनर्जी, ठीक है। सोलर एनर्जी नहीं होगा, वो सोलर सिस्टम में होता है। यहाँ पे आपका फॉसिल फ्यूल बोला गया है, फॉसिल फ्यूल। तो फॉसिल फ्यूल में आपका क्या होता है, कार्बन ही पाया जाता है, मतलब ये एक तरह का क्या है, रासायनिक है, रासायनिक एनर्जी है, रासायनिक ऊर्जा। इसमें हम लोग को रासायनिक ऊर्जा ही प्राप्त होगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा, बी। विद्युत बल्ब पर बिजली का रेटिंग 100 वाट होता है, तो इसका अर्थ क्या है, इसका अर्थ क्या है, तो 100 वाट, 100 वाट, वाट का मतलब क्या होता है? ये किसका यूनिट है? पावर का यूनिट है, ठीक है, पावर का। और पावर का डिफिनेशन क्या होता है? पावर बराबर work by time, work by time. मतलब 100 वाट का मतलब ये होता है कि एक सेकेंड में, एक सेकेंड में 100 जूल क्या करता है? जनरेट करता है कोई भी विद्युत बल्ब या खपत करता है। तो ऑप्शन नंबर कितना होगा? दो सौ संतानवे। ऑप्शन नंबर आपका एक क्या दिया है? बल्ब प्रति घंटे 100 जूल की विद्युत ऊर्जा खपत करता है। प्रति घंटे तो नहीं होगा, प्रति सेकंड वाला होगा। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर होगा, प्रति सेकंड 100 जूल की विद्युत ऊर्जा की खपत करना, मतलब बी, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन देकर आपको टिक आउट करना है। इसका मतलब तो आपको समझ में आ गया, 100 वाट का मतलब क्या होता है? 100 जूल प्रति सेकेंड। तो आपको चार ऑप्शन पढ़ के देखना है कि किसमें ये दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन नीला लिटमस लाल होगा? मतलब पहले से आपका क्या है? नीला है, उसको लाल करना है, तो नीला से लाल कौन करेगा? Vinegar, lime water, baking soda या वॉशिंग सोडा सॉल्यूशन। तो क्या होगा? विनीगर। विनीगर ये इसलिए होगा क्योंकि वो एसिडिक होता है नेचर में। विनीगर, विनीगर यानी हम लोग सिरिका जिसको बोलते हैं, ठीक है, सिरिका। ये कैसा होता है नेचर में? कैसा होता है? एसिडिक होता है नेचर में, एसिडिक नेचर। तो ये क्या करेगा? ब्लू लिटमस को क्या करेगा? रेड कर देगा। Option number A. निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ तनु अम्ल के साथ उपचार कार्बन डाइऑक्साइड नहीं देगा? नींबू, मार्बल और क्या दिया गया है? बेकिंग सोडा, चूना पत्थर। कौन नहीं देगा? तो यहां पे नींबू, ये नींबू क्या होता है? एसिडिक होता है, ठीक है। लाइम ये एसिडिक होता है नेचर में, ये नहीं देगा। Option number A. निम्नलिखित में से कौन पेट को प्रभावित करता है? कॉलिक, अस्थमा, माइग्रेन या क्या दिया है? स्पॉन्डिलाइटिस। तो क्या होगा? सूल, ये पेट को प्रभावित करता है। Option number A, colic. Migraine, asthma क्या होता है आप सभी को मालूम है। निम्नलिखित में से किसका उपयोग लेड पेंसिल बनाने के लिए किया जाता है? चारकोल, ग्रेफाइट, कोक या कार्बन ब्लैक। तो चारकोल का उपयोग किसका उपयोग किया जाता है? ऑप्शन क्या दिया गया? चारकोल, ग्रेफाइट, केक, कोक और कार्बन ब्लैक। लेड पेंसिल बनाने के लिए, लेड पेंसिल, लेड पेंसिल बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? ग्रेफाइट का, ठीक है।
पेंसिल से आप देख सकते हैं ग्रेफाइट इसका आंसर होगा। गैस रिसाव का पता लगाने में निम्नलिखित में से कौन एक महक, मतलब जो स्मेल दे, ऐसा एजेंट को एलपीजी में ऐड किया जाता है। एलपीजी सिलेंडर में ऐसा कौन सा गैस ऐड किया जाता है जिससे पता चले कि वो गैस क्या हो गया है, लीक हो गया है। इथेनॉल, थायोइथेनॉल, मीथेन या क्लोरोफॉर्म। तो क्या होगा option correct answer? Thioethanol, thioethanol. ये वाला गैस आपका क्या होता है, ऐड किया जाता है, ठीक है, एलपीजी सिलेंडर में, ताकि ऐसा पता चल सके। बहुत ऐसा क्या होता है, गैस होता है जिसमें कोई स्मेल नहीं होता है, ठीक है, नो स्मेल। अगर वो लीक हो जाए तो प्रतीक नहीं होगा, ऐसा हम लोग को अभाव नहीं होगा, महसूस नहीं होगा कि वो लीक हो गया है। इसलिए ये सब गैस इसमें ऐड किया जाता है, जब लीक हो तो पता चल जाए। कॉन्टैक्ट लेंस किससे बना होता है? पॉलीविनाइल क्लोराइड, पॉलीस्टीरिन, लूसाइट और क्या दिया है, टेफ्लॉन। तो कॉन्टैक्ट लेंस किससे बना होता है? लूसाइट से बना होता है, लूसाइट। ऑप्शन नंबर क्या दिया है, C. The SI unit of resistance is, resistance का एसआई यूनिट क्या है, कमेंट करके बताएं आप लोग। फैरेड, वोल्ट, एम्पियर या ओम। तो रेजिस्टेंस का एसआई यूनिट क्या होता है, ohm, option number D, ohm. और फैरेड किसका एसआई यूनिट होता है? फैरेड कैपेसिटर का, ठीक है। फैरेड किसका होता है? कैपेसिटर का। वोल्ट किसका होता है? आपको बता दिया गया है, पोटेंशियल डिफरेंस यानी विभवांतर जिसको हम लोग बोलते हैं, विभवांतर। और एम्पियर किसका होता है? करंट का होता है। तो फैरेड भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कभी कभी, फैरेड ये किसका होता है? कैपेसिटर का होता है, ठीक है, कैपेसिटर। कैपेसिटर क्या होता है? चार्ज को ऐड करना, ठीक है, जो चार्ज को ऐड करने का कैपेसिटी रखे वो कैपेसिटर होता है, चार्ज को अपने पास रखना। जीवित जीवों और पर्यावरण के बीच बातचीत वे अध्ययन को क्या कहा जाता है? The study of interaction between living organism and environment is called, तो क्या होगा? Ecology, option number A, ecology. और कोशिका के अध्ययन को क्या कहा जाता है? साइटोलॉजी, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। कोशिका के अध्ययन को क्या कहा जाता है? साइटोलॉजी। और इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इकोलॉजी। यदि एक केजी के यानी एक किलोग्राम के द्रव्यमान वाली वस्तु को एक न्यूटन के बल के अधीन किया जाए तो कितने, फिलिंग द ब्लैंक्स दिया गया है, कितने के साथ चलेगी?
ऑप्शन क्या दिया, वन मीटर पर सेकेंड की गति से चलेगी या वन किलोमीटर प्रति सेकेंड की गति से चलेगी, वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से चलेगी या दस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से चलेगी। तो हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। तो फोर्स कितना दिया गया है, एक न्यूटन, मास कितना दिया गया है, एक केजी। तो फोर्स और मास दिया गया है, तो हम लोग का यहाँ से क्या हम लोग निकाल सकते हैं, एक्सेलरेशन निकाल सकते हैं, यानी त्वरण। स्मॉल एफ से डिनोट किया जाता है या तो स्मॉल ए, त्वरण। त्वरण बराबर क्या होता है, फोर्स बाई मास। फोर्स दिया है वन, मास दिया है वन, तो कितना आएगा, one metre per second square. त्वरण का यूनिट क्या होता है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, C, one metre per second square के त्वरण से। मृदा जल तनाव को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण उपयोग किया जाता है? प्रकाशमिति, फोटोमीटर, पायरोमीटर, साइक्रोमीटर और क्या दिया है, टेंसियोमीटर। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, टेंसियोमीटर, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। हीटिंग पर अर्धचालक का प्रतिरोध क्या होता है? मतलब जब सेमीकंडक्टर को हीट किया जाता है तो उसका रेजिस्टेंस क्या हो जाता है, घट जाता है, बढ़ जाता है या कांस्टेंट होता है, मतलब कुछ तो परिवर्तन होता होगा, तो क्या होता है, घट जाता है। ऑप्शन नंबर बी, डिक्रीज, घट जाना। सेमीकंडक्टर यानी अर्धचालक, जब इसमें हीट दिया जाता है तो क्या होता है, इसके जो बाहरी कक्ष के इलेक्ट्रॉन होते हैं वो क्या होते हैं, बाहर निकलने लगते हैं, ठीक है। जैसे ये सेमीकंडक्टर है तो बाहरी कक्ष का इलेक्ट्रॉन क्या होगा, ये बाहर निकल, जब इसको हीट दिया जाएगा तो क्या होगा, बाहरी कक्ष का इलेक्ट्रॉन मूव आउट हो जाएगा, जिससे जब अब इलेक्ट्रॉन का मूव होना क्या होता है, करंट का प्रोड्यूस करना। जैसे अगर मान लिया जाए इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में आपका मूव होता है तो करंट क्या होगा, इसके उल्टे दिशा में प्रोड्यूस होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या होगा, बी, कम हो जाता है। एक जेट इंजन संरक्षण नियम पर कार्य करता है, किस नियम पर काम करता है, linear momentum, angular momentum, energy या मास। तो ये न्यूटन्स लॉ में बताया गया है आपको कोलिजन में, ठीक है। लीनियर मोमेंटम पर काम करता है, option number A, linear momentum, linear momentum, option number A. Lenz का नियम क्या है, एनर्जी, मोमेंटम, चार्ज या option number D mass. Lenz का नियम किसके कंजर्वेशन के हिसाब से होता है, एनर्जी, मोमेंटम, चार्ज, मास। तो एनर्जी के हिसाब से होता है, ऑप्शन नंबर ए, ऊर्जा, ऊर्जा संरक्षण।
वॉशिंग मशीन के कार्य करने का नियम क्या है? सेंट्रीफ्यूगेशन, डायलिसिस, रिवर्स ऑस्मोसिस या डिफ्यूजन। तो डिफ्यूजन क्या होता है आपको बता दिया गया है। रिवर्स ऑस्मोसिस भी क्या होता है, ऑस्मोसिस का उल्टा। ऑस्मोसिस क्या होता है ये भी बताया गया है। डायलिसिस भी आपको बताया गया है कि क्या होता है। सेंट्रीफ्यूगेशन इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सेंट्रीफ्यूगेशन। यदि अल्फा, बीटा और गामा किरणों समान गति से मूव करती है तो इसमें सबसे लंबी तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ किसकी होगी, कौन सी होगी? Alpha ray, beta ray, gamma ray या ऑल हैव सेम वेवलेंथ। तो क्या बोला गया कंडीशन, अल्फा, बीटा और गामा। कंडीशन क्या दिया गया है कि तीनों का वेलोसिटी क्या है, सेम है, सेम वेलोसिटी से मूव करता है, सेम वेलोसिटी। तो तीनों में वेवलेंथ का रिलेशन क्या होगा? तो हम लोगों को मालूम है v बराबर क्या होता है, एन लेमडा। ये फार्मूला हम लोगों को मालूम है। V बराबर क्या होता है, एन लेमडा। यहाँ पे v क्या है, वेलोसिटी, n क्या है, फ्रीक्वेंसी, जिसको आवृत्ति बोलते हैं, ये क्या है, लेमडा, ठीक है, जिसको वेवलेंथ बोलते हैं। अगर इसको हम लोग कांस्टेंट रख दे तो क्या होगा, v directly proportional to lambda. इसका मतलब कि v बढ़ाएंगे तो क्या होगा, लेमडा भी बढ़ेगा। तो जब तीनों का v कांस्टेंट है तो वेवलेंथ क्या होगा, वेवलेंथ ये भी कांस्टेंट होगा। ऑप्शन नंबर डी, मतलब तीनों का क्या होगा, समान होगा, ऑल हैव सेम वेवलेंथ। और वेवलेंथ को हम लोग लेमडा से डिनोट करते हैं, ठीक है, ये मालूम होना चाहिए। बैरोमीटर में अचानक गिरावट का संकेत क्या है? Sudden fall in barometer is indication of. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत लोगों से गलती भी हो जाता है। क्यों होता है? क्वेश्चन बोला गया है सडन फॉल, ठीक है, स्लोली फॉल नहीं है, सडन फॉल है। सडन फॉल का मतलब ये होता है बैरोमीटर में यदि सडन फॉल हो तो क्या होता है, आंधी तूफान आने की आशंका रहती है, स्टॉर्म, ठीक है। अगर एग्जाम में दिया रहे सडन फॉल, पहले हम लोग देखेंगे, ठीक है, कि बैरोमीटर में क्या दिया, सडन फॉल दिया है या स्लोली फॉल दिया है, ऐसे टिक आउट नहीं करेंगे। सडन फॉल अगर दिया रहे तो स्टॉर्म आएगा, ठीक है। यदि स्लोली फॉल दिया है मतलब बहुत स्लोली धीमा, तो क्या होगा, रैन, नॉर्मली रैन, ठीक है। तो स्टॉर्म अलग होता है, रैन अलग होता है, ठीक है। स्टॉर्म में क्या आता है, हेवी वाट, हेवी रैन। अगर हेवी रैन भी दिया हो तो हम लोग स्टॉर्म के जगह इसको टिक आउट कर सकते हैं, दोनों में से कोई एक देगा, ठीक है। और नॉर्मली रैन अलग होता है, स्लोली फॉल के कारण रैन और सडन फॉल के कारण मतलब बहुत ज्यादा गिरावट हो गया तो आंधी तूफान, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए, इसका करेक्ट आंसर होगा ए। एक चालक के विद्युत प्रतिरोध की इकाई क्या होती है? तो विद्युत प्रतिरोध की इकाई क्या होती है, रेजिस्टेंस की इकाई ओम, ऑप्शन नंबर डी।
और रेजिस्टेंस का उल्टा क्या होता है? कंडक्टेंस, ठीक है। तो उसका इकाई क्या होता है? मोह या ओम इनवर्स बोलते हैं, आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है, मोह कहा जाता है। ये कंडक्टेंस का इकाई है, ये कंडक्टेंस का इकाई है, ये रेजिस्टेंस का उल्टा होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। परमाणु की खोज किसने की थी? ऑप्शन नंबर क्या दिया है? Madam Curie, James Chadwick, Rutherford या जे जे थॉम्सन। तो परमाणु का खोज इसमें से किसने किया था आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। इसका ऑप्शन क्या होगा? डेमोक्रिटस। ऑप्शन यहाँ पे दिया नहीं गया है, डेमोक्रिटस। ये क्वेश्चन आपको जानबूझकर ऐसा दिया गया है, डेमोक्रिटस। ये क्या थे? ग्रीक के फिलोसफर थे, ठीक है, ये ग्रीक के फिलोसफर थे। ऐसा इसलिए माना जाता है परमाणु का खोज सबसे पहले डेमोक्रिटस ने किया था, डेमोक्रिटस ने, ये ग्रीक के फिलोसफर थे। और यहाँ पे ऑप्शन दिया नहीं गया है, तो जे जे थॉम्सन, यदि ऑप्शन नहीं दिया गया तो हम लोग किसको टिक आउट करेंगे? जे जे थॉम्सन को करेंगे, ठीक है, क्योंकि जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन का खोज किया था। जे जे थॉम्सन, जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन का खोज किया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आपको? डेमोक्रिटस। इसको आप लोग नोट कर लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है और यहाँ पे ऑप्शन में दिया नहीं गया है। हु के अनुसार, तो हु का फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार एक शहर के लिए सुरक्षित आवाज स्तर कितना होना चाहिए, कितना डेसिबल होना चाहिए? 45 डेसिबल, 50 डेसिबल, 55 डेसिबल या 60 डेसिबल। डीबी का मतलब क्या होता है? डेसिबल, ठीक है। ये क्या है आपका? नॉइज का यूनिट होता है, यूनिट ऑफ नॉइज, ठीक है, यूनिट ऑफ नॉइज डेसिबल, इसको हम लोग डीबी से डिनोट करते हैं। तो कितना होना चाहिए? 45 होना चाहिए, 45 हु के अनुसार, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार 45 डेसिबल होना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि यदि नब्बे, नब्बे, नाइन्टी डेसिबल से क्रॉस चल जाए साउंड तो क्या होगा, इन्वायरमेंट के लिए बुरा असर पड़ सकता है, ठीक है। इसीलिए एवरेज माना गया है 45 डेसिबल। 90 से ज्यादा होगा तो क्या होगा, बहुत सारी बीमारियां भी फैल जाएगी। तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर होगा, ये नहीं होगा, ठीक है। आवेग किसके बराबर होता है, यानी इंपल्स इज इक्वल टू, तो इंपल्स किसके बराबर होता है? तो ऑप्शन क्या दिया है, mass into acceleration, force into time, M V, और क्या दिया है V minus U by T. तो आवेग क्या होता है, इंपल्स। इंपल्स क्या होता है, ये हमारा चेंज इन मोमेंटम होता है, change in linear momentum, change in linear momentum, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे तो आप लोग याद कर लिए होंगे कि क्या होता है, इंपल्स बराबर एफ टी होता है, लेकिन ये आता कहाँ से आपको जानना बहुत जरूरी है। तो चेंज इन लीनियर मोमेंटम को क्या बोलते हैं, इंपल्स बोलते हैं। मतलब मान लीजिए मास एम है, V two minus V one, तो ये क्या हो गया आपका चेंज इन लीनियर मोमेंटम, मतलब इंपल्स। अब इसको हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, तो इसको सॉल्व करने को तो क्या आएगा हमारा, एफ टी आएगा, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, एफ टी। और कैसे आएगा आप लोग खुद चेक करके देख सकते हैं, ठीक है। M into M V two minus M V one, जब इसको कॉमन लेंगे तो क्या आएगा, M into V two minus V one. अब इससे हमको ये लाना है तो कैसे आएगा, न्यूटन न्यूटन सेकेंड लॉ के अनुसार ये बताया गया है, न्यूटन सेकेंड लॉ के अनुसार, सेकेंड लॉ न्यूटन के, कि rate of change of momentum क्या होता है, फोर्स के समानुपाती होता है, ठीक है। यहां से आपका आएगा चेंज इन मोमेंटम बराबर क्या हो जाएगा, एफ इंटू टी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। एग्जाम में ये भी पूछा जाता है, जब न्यूमेरिकल यहाँ इसके बेस पे जितना भी न्यूमेरिकल है आपको कराया जाएगा तो ये चीज आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा कि इससे ये चीज कैसे आता है, ठीक है। आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, टी से ऊपर नीचे गुना कर दीजिएगा, वहां से आप लोग सेट करके बता सकते हैं कैसे आता है। जैसा मान लिया जाए हम लोग इसमें अभी बता देता हूँ, यहाँ पे ऊपर नीचे क्या किया, टी से मल्टीप्लाई कर दिए, ठीक है। अब ये क्या होता है हमारा, सभी को मालूम है ये क्या होता है, V two minus V one by T क्या होता है, एक्सीलरेशन होता है। और एक्सीलरेशन इंटू मास क्या होता है, फोर्स होता है, तो फोर्स इंटू टाइम आया आपका करेक्ट आंसर। तो ये सब इजी है, ठीक है, बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। तो न्यूमेरिकल बनाते समय आपको कॉन्सेप्ट ज्यादा जरूरी है, ना कि फार्मूला। फार्मूला आप खुद निकाल सकते हैं। किसी वस्तु के संवेग के परिवर्तन की दर किसके अनुपातिक होती है, और हाँ इसको आप लोग नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी वस्तु के संवेग के परिवर्तन की दर किसके समानुपातिक या अनुपातिक होती है। तो अभी आपको बताया गया, ऑप्शन क्या दिया गया है, mass of the body, velocity of the body, net force applied on the body या नन ऑफ दिस। तो न्यूटन सेकेंड लॉ के अनुसार, न्यूटन सेकेंड लॉ के अनुसार क्या बताया गया है कि change in momentum, rate of change of linear momentum क्या होता है, फोर्स के बराबर होता है, ठीक है, अप्लाइड फोर्स के। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, option number C, rate of change of linear momentum किसके बराबर होता है? फोर्स के बराबर होता है। अगर ध्यान से देखेंगे तो ये क्वेश्चन और जो इसका पहले वाला क्वेश्चन था, ये वाला क्वेश्चन, दोनों क्वेश्चन एक ही है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका कॉन्सेप्ट का जरूरत ज्यादा है, ना कि फार्मूला रटने का। सूर्य के तापमान के साथ अगला क्वेश्चन क्या बोला है? सूर्य का तापमान इनमें से किसके द्वारा मापा जाता है? Platinum thermometer, pyrometer, gas thermometer या वेपर प्रेशर थर्मोमीटर। तो सूर्य का तापमान किससे मापा जाता है? पायरोमीटर से। और पायरोमीटर का उपयोग किया, किया जाता है हाई टेम्परेचर मापने के लिए, पायरोमीटर, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या दिया गया? बी दिया गया है। और आज का लास्ट क्वेश्चन, हॉल की दीवारों संगीत कार्यक्रम के लिए कैसा बनाना चाहिए? ठीक है, एम्पलीफाई साउंड होना चाहिए या ट्रांसमिट साउंड होना चाहिए, रिफ्लेक्टेड साउंड होना चाहिए या एब्जॉर्ब साउंड होना चाहिए। यदि रिफ्लेक्टेड साउंड होगा तो क्या होगा? इको आपका हो, होता रहेगा तो प्रॉब्लम क्रिएट होगा, तो एब्जॉर्ब साउंड होता है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, option number D absorb sound. और हाँ गाइस, आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि क्लास कैसा हुआ, स्पीड हुआ या बहुत ज्यादा स्लो हुआ, ठीक है, आपके हिसाब से क्लास दिया जाएगा। Thank you.